नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बसंद पंचमी माग महिने की सुक्ल पॉक्ष की पंचमी तिथी को मनाई जाती है अब बसंद पंचमी के दिन माग सुरस्वती की पूजा की जाती है और माग सुरस्वती का आसिरवाद भी मिलता है इस दिन बहुत से लोग बच्चों का विद्या आरम भिवी करते हैं और ग्यान के लिए वाक पटुता के लिए यानि वानी की ताकत के लिए मा सरसती की पूजा अराधना की जाती है जारू को मा लक्षमी के साथ जोड़ कर देखा जाता है और जारू कपड़े हो आपके गुड़लग को बढ़ाता है वैसे तो अमूमन हर किसी के घर में जारू होता है एक बात हमेशा याद रखिए कि जारू कभी भी काटेदार पौधे का मत लीजिएगा नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जारू से दरिता रूपी गंदगी को हम घर से नित्य दिन बाहर करते हैं और जारू का छोटा सा उपाए आपके जीवन की परिशानी को भी दूर करता है देखें माना जाता है जिन घरों के कोने कोने की सफाई होती है वहां का वातावरन पॉजिटिव रहता है सकात्मक रहता है और घर में कोई वास्तू दोस भी नहीं होता तो जारू से जुड़े भी बहुत सारी बाते होती है आज हम आपको एक खास बाते बताएंगे रात में जारू के नीचे क्या रखें क्योंकि जारू लगाने के बिसे इस नियम होते है अगर वो नियम का आप पालन नहीं भी कर पाए तो कोई दिकत नहीं है बस रात में एक छोटा सा काम करना है बहुत सिंपल है और चलिए हम जानते हैं तो जब हम घर की सफाई करते हैं तो मा लक्ष्मी की किपा हम पर बरसती है और मा लक्ष्मी का प्रतिक ही जारू को माना जाता है ऐसा कहा जाता है अगर आप किसी एकादसी तिथी के दिन पास के किसी मंदिर में तीन जारू का दान करें और जब दान कीचेगा तो इसको गुप्त दान कहते हैं सुबा सुबा अंधेरे में के समय ही यह उजाला होने के पहले ही आपको जाकर वहाँ पर जाडू रखकर आ जाना है या आप चाहें तो जाडू से सफाई करके फिर मही मंदिर में छोड़ कर चले आए और पुराने जाडू जो आपके घर में हैं बहुत दिनों से आप यूज कर रहे हैं ऐसा नहीं करना चाहिए इससे वास्तु दोस पैदा होता है जब भी जाडू टूट टूट कर गिरने लगे तो उसे तुरंथ हटा दे अब पुराने समय में लोग क्या करते थे अक्सर ही मंदिरों में जाडू दान करते थे मंदिर की सफाई करते थे अभी भी लोग करते हैं अब मंदिर में जो जाडू आप ब्रहमूर्त में ही रखियेगा इसका ध्यान लखना है और बिशेस दिन में करना है जैसे कोई तिवहार है कोई सुवयोग बन रहा है या फिर एकादसी तिथी है सुक्रबार का दिन है इन दिरों में आप कर सकते हैं सास्त्रों में जारू का गुप्तदान का महिमा है लेकिन जो जारू से आप घर की सफाई करते हों किसी को दान मत कीजिएगा वरना मालक्षमी उल्टे पैर वापस चली जाएगी इस बात का हमेशा ही ध्यान रखिएगा जिस दिन अब हम आप से एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे जब भी आप घर में जारू पोचा लगवाते हैं तो एक बात याद रखिएगा कि जब जारू लगवाते हैं तो जूठा वेगरा गिरा हुआ उस पर जारू लगा रहा है ये गलती मत कीजिए जूठे पर पहले पानी डाल दे फिर आप जारू लगा है या फिर किसी कपड़े की सहायता से पोच कर हटा ले फिर जारू लगा है जूठे को जारू से नहीं बहार ना चाहिए इससे भी वास्तु दोस पैदा होता है घर में परिसानी बढ़ जाती है और इसके साथ ही घर में जो आप पोचा लगवाते हैं तो हमेशा ही पोचे वाले पानी में फिट करी या फिर नमक डाल के ही लगवाईए तो घर का बातावरन अच्छा रहेगा और घर में पवित्रता बनी रहेगी और जहां पवित्रता होगी वहाँ पर घर में रहने वाले लोग खुस रहेंगे आनंद से रहेंगे पुरानी मन्नेता है कि गुरुवार के दिन घर में पोचा नहीं लगवाना चाहिए ऐसा करने से भी लक्षमी रूट जाती है तो गुरुवार के दिन अगर बहुत जरूरी हो तब क्या करेंगे तब पोचे के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर पोचा लगवाईए तो दोस नश्ट हो जाता है जाडू से जुड़ी हम बाते कर रहे हैं तो पहले उसी के बारे में जानते हैं जाडू को भूल कर भी खुले जगह में मत रखिए यानि जिसे च्छत के उपर आपने जाडू लगवाया कहीं साइडी में रख दिया खुले आसमान के नीचे आंगन में है कहने का ताथ पर एक खुले जगह में मत रखें किसी दिवाल में के किनारे की ओट लेकर या कोई छज्जा रेक है उसके नीचे आप रख सकते हैं कोसिस करें कि जाडू को आप अच्छे से संभाल के रखें और ऐसी जगह रखें जहां किसी का नजर ना पड़े जैसे आप अपने घर के धन को संभाल के रखते हैं उसी तर जाडू को भी रखना चाहिए हमेशा ही छिपा कर रखे नहीं तो ये अपसकून माना जाता है जहां भी आप खाना पीना खाते हैं वहां पर जारू मत रखिए नहीं तो इससे क्या होगा ना घर का अनाज जल्दी यल्दी खत्म होगा और स्वास्तमंधी परिसानियां भी परिसान करेगी तो जारू की सफाई का भी धियान रखिए जारू जब भी लगवाते हैं उसको दोकर साप पोछ कर अच्छे से सुखा पर दाख कर रखें इस बात का में सरह याद किएगा कई बार क्या होता है जैसे आपने जारू खड़ित कर लाया तो लगाना यूहीं पर गर आए तो उसके हैंडल जहां पर ज्ञारू पकड़ते हैं आप ना वहां पर सफेद धागा या मौली धागा बांदे उसके बाद ज्ञारू को यूज करें तो मा लक्ष्मी स्थिर रहती है बरकत होती है अब रात में सोने के पहले ज्ञारू का एक छोटा सा परियोग किया जा जाडुर रखेंगे तो जाडु के नीचे दो चार दाना जीरा कर डाल दें जीरा कॉंअ होगा जो सा तो चीsa मसाले में यूज होता है कि कब रखेंगे रात में सौनी के पहले ज्यादा आपको ननी रखना है दो-चार दाने नियम करना है और सुबह में जब जाडू लगाएंगे तो उसके साथ इस जीरी को भी बाहर कर दे और ये प्रियोग आपको रात में ही करना है तो जाडू जब रखिए अगर रात में ही रखना है दिन में नहीं रखना दर्वाजे के पास याद रखना है आपको और एक बात याद रखिए अगर कोई बच्चा अचानक से जाडू लगाता है न तो ये समझे कि अंचाहे मेहमान आएंगे अकस्मी कुरूप से कोई मेहमान आपके घर में आ सकते हैं कभी कभी क्या होता है जाडू पर गलती से पैर रखा जाता है तो ऐसा करने से अब सकुन माना जाता है तो जाडू को छूकर छमा मांग ले अब मान लेते हैं कोई जाडू लगा रहा है आपके पैर पर जाडू टच कर दिया वैसे तो जाडू से किसी को मानना या किसी के सर में जाडू देते हुए किसी कोई जाडू दे रहा है अपने देखा नहीं उन्होंने भी नहीं देगा जारू लगए आपके सरीर में तब ऐसे में एक तो अगर एक पैर में लगा है तो दूसरा पैर भी जाडू में टच करें उसके बाद पैर को धूले इससे दोस खत्म हो ज जाहिए ऐसा करने से भी जो बैक्ती विसेस कारी से घर से निकला है उसको कारियों में सफलता नहीं मिलेगी इसलिए तुरंद निकलने के बाद जाडू ना लगाएं कम से कम आदा एक घंटे के बाद लगाएं जाडू को कभी भी खड़ा मत रखिए ये अपसकुन माना जा बाद में पुराना वाला भी ले जाईएगा क्योंकि पुराना जारू आप पुराने घर में नहीं छोड़ सकते उसको भी ले जाना है लेकिन बाद में ले जाईएगा पर जब गरी प्रवेस करेंगे तो एक हाथ में तुलसी का पौधा दूसरे हाथ में जाडू लेकर ही और एक लोटा में जल लेकर पूरा भरा हुआ याद रखिएगा तो यह होता है सुपसकुन बरकत बढ़ाती है घर में सुकसम्रिद्धी आता है तो जीरा का यह बिसेश प्रयोग आपको जरूर करना चाहिए कई लोग कहते हैं रात में जाडू जीरा घर में विखेर कर जाड दाने सुबह बाहर कर फेक देना तो इससे घर में बरकत होगी नकात्मा कुर्जान नस्ट होगी और कभी किसी चीज की कभी नहीं होगी बहुत सिंपल परयोग है लेकिं इसको करके देखेंगे तो आपको 100% benefit मिलेगा तो हम आपसे भी दा लेते हैं फिर मिलेंगे हर हर आपसे थापसे धोगी यापसे लेगा भी दाने सकत केता है।